So guys, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि inverted hammer और candlestick pattern को देखे हम किस प्रकार से trading कर सकते हैं So basically यहाँ पर chart लगाया हुआ है crude oil का और 30 minutes का time frame है 30 minutes के time frame में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो एक यहाँ पर top लगा हुआ था इसी top को देखके हमने एक line यहाँ पर खीच दी यह line यहाँ पर खीच दी, line खीचने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो exactly इसी level पर आने के बाद inverted hammer यहाँ पर pattern बना हुआ है और इस pattern के बाद का जो result है वो तो आपके साम नहीं है यह आप देख सकते हो इसमें होता यह है कि आप top पे selling कर रहे हो आपका stop loss जो है वो काफी छोटा हो जाता है और आपका target जो है वो काफी बड़ा हो जाता है तो यह है inverted hammer